तो चलिए आज करते हैं क्लीनिंग कुछ खत्म होता ही नहीं, लेकिन आज हम कुछ डीप खत्म करेंगे जीन चीजों का हम डेली यूज करते हैं उनकी कंडिशन ठीक ठाक रहे उसके लिए ख़़िख़ि ऑनका हालचाल भी पूच लेना चाहिए तो चलिए सबसे पहले हाल चाल पोचते हैं kitchen chimney का तो chimney की cleaning शायद मैंने lockdown से भी एक गड़ मीना पहले की थी तो काफी गंदी हो चुकी है इस वक्त मेरी chimney सबसे पहले उसके filters निकाल लें chimney काफी greasy हो जाती है लेकिन इसे clean करना बहुत मुश्किल नहीं होता है बहुत ही easy सा method है ये देखें इस पार्ट में कितना oil store हो जाता है इसे सबसे पहले मैं किसी plastic bag में निकाल लेती हूँ इसके बाद paper के साथ इसे rub कर लें ताकि इसे clean करना easy रहे और इसके बाद हमें चाहिए होगा extreme hot water और you can say boiled water पानी बहुत गरम होना चाहिए तब भी इतनी greasy chimney easily clean हो जाएगी और container वो लें जिसमें आपके filters अच्छे से dip हो जाएं के बाद मैंने इसमें डाल दिया है one cup caustic soda caustic soda एक acid है तो प्लीज अपना face बचा के रखें और make sure कि आपने हाथों में glove जरूर पहने हो गरम पानी में caustic soda react करेगा और इसी reaction से आपके greasy filters बिना ज़्यादा मेहनत के easily clean हो जाएंगे सारे filters इसमें डाल देने हैं और आप wait करें 10-15 मिनट तक 10-15 मिनट भी wait करने की जरूरत नहीं पड़ती है पहले ही clean हो जाएगी तो आप देख सकते हैं पानी आहिस्ता आहिस्ता कितना गंदा होता जा रहा है क्योंकि पूरी grease इसकी अपने आप उतरती जा रही है तो 10 मिनट से पहले भी आप इनको निकाल के एक बाड़ चैक कर सकते हैं अगर ये साफ हो चुके हैं तो आप इनको wash कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं कि पहले इनकी condition क्या थी और आप काफी हद तक की clean हो चुके हैं अगर अब आप चाहें तो 5 मिनट इनको और dip कर सकते हैं नहीं तो इसी time आप इनको clean कर सकते हैं तो कोई भी scrubber ले लें साथ में आप कोई भी dish soap ले लें तो इसको हलका हलका भी अगर आप rub करेंगे तो ये अराम से clean हो जाएंगे इस method से chimney clean करना मुझे सबसे ज़्यादा easy लगता है और कोई भी method मुझे उतना पसंद नहीं आता क्योंकि बाकी के सभी methods time और energy consuming है और जिनसे की result भी उतना perfect नहीं आता तो मुझे जब भी chimney clean करनी होती है मैं इसी तरह से clean करती हूँ अगर आप इसी तरह से करते हैं that's fine अगर आप नहीं करते हैं तो प्लीज एक बार जरूर टाय कीजेगा उसके बाद आप दूसरा को भी method कभी यूज नहीं करेंगे narrow area से grease निकालने के लिए आप किसी पुराने toothbrush की help ले सकते हैं लेकिन trust me guys अगर आप 15 मिनट इनको ऐसे ही dip क आपको कोई scrubber या brush की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी अब बस हलका साइस के उपर डिस्टोप लगाएंगे और running water में इसको wash कर देंगे अब बनाएंगे एक solution चिमनी के outer part को ग्लीन करने के लिए तो एक चमच लिया है मैंने यहाँ पर dish soap साथ ही डाला है एक कप पानी और आदा कप white vinegar तीनों चीज़ों को हमने mix करना है इसी के साथ हम चिमनी के पूरे outer part को clean करेंगे gas stove के उपर एक पुराणा नीज़ पर बिचा लिया है ताकि पानी उसके उपर ना गिरे आप बस इसी solution के साथ सबसे पहले में उपर का portion क्लीन करूंगे उसके बाद स्लोली नीचे आउँगी देख सकते हैं इसका उपर का पार्ट जहां पे glass लगा हुआ है वो भी बहुत dusty और dirty है लेकिन बस स्कॉच ब्राइट के साथ इसी तरह से मुझे soap लगाते जाना है और ये clean होता जाएगा अगर आपकी चिमनी का outer part भी बहुत ज़ादा greasy है तो आप कास्टिक सोडा का थोड़ा सा solution अलग से बना सकते हैं और scrubber की help से clean करेंगे तो बहुत easily वो भी clean हो जाएगा लेकिन जब भी आप कास्टिक सोडा के use करें तो make sure कि आपने glove ज़रूर पहने हो किचन चिमनी इतना smoke और oil सक कर लेती है तबी तो हमारी किचन की बाकी items greasy होने से safe रहती है लेकिन time to time अगर इसे हम clean नहीं करें तो इसकी efficiency भी कम होने लगती है चिमनी की better life के लिए हमें इसे every month clean करना चाहिए और मैं every month ही इसे clean करती हूँ बट इस बार lockdown ने कुछ system बनाया त उसी जगा पे लाना पड़ेगा जिन चीजों का use हम daily करते हैं वो हमारे सामने बहुत dirty पड़ी हों तो देख के अच्छा नहीं लगता जब हम उन्हें clean कर देते हैं तो अलक्सी satisfaction मिलती है तो लीजिए मैंने तो अपनी चिमनी clean कर दी है अब बारी आपकी है चलिए अब करते हैं fridge cleaning फ्रिज को clean करने के लिए हम same solution बनाएंगे तो एक चमच लिया है मैंने यहाँ पे dish soap एक कप लिया है पानी half cup डालेंगे हम vinegar और बस इनको mix करके spray bottle में fill कर लेंगे यह बोटल में fill करने से cleaning करना और भी easy हो जाता है तो चलिए फिर शिरू करते हैं तो सबसे पहले हम fridge में से सारा सामान बाहर निकाल देंगे यानि कि इसको बिल्कुल खाली कर देंगे अब सारा सामान बाहर निकालेंगे तो हो सकता है कि कुछ चीज़ें आपको ऐसी भी दि निकाल सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं एक दो बोटल मेरी ऐसी हैं जो आल्मोस्ट खाली है लेकिन फिर भी वो फ्रिज में पड़ी थी कुछ बॉयल एग रखती हूँ दो दिन में यूज़ कर लेते हैं इनको मिर्ची और सॉल्ट का पेस्ट है लेकिन खतम हो चुका है और हाफ निम्बू कटक के रखती हूँ ताकि फ्रिज में अच्छी खुश्बू बनी रहे तो लीजिए सारा सामान मैंने बाहर निकाल दि है और उसके बाद आप देख सकते हैं स्टफी मेरे साथ है जो कि जब भी मुझे कुछ काम करना है तो उसको मेरे आसपास ही रहना है तो बस अब जो सुलूशन हमने बनाया है उसका स्प्रे कर देंगे हम पूरी फ्रिज में हर शेल्फ के उपर हर कॉरनर पे और स्प्रे करन जाए तो वह ज्यादा डर्टी नहीं होता फूड भी सेफ रहता है और फ्रिज भी स्मेल फ्री बैस दो त्री मिनट के बाद आपने माइक्रोफाइबर क्लॉट से इसको क्लीन करना शुरू कर देना है तो आप स्क्रॉबर का इस्तिमाल कर सकते हैं अदर्वाइस कोई जरू विजिबल ना रहे विजटेबल बासकिट में पेपन रैपकें में बिचा कर रखते हूं करने का काम थोड़ा कम हो जाए डीप लिणिंग के वक्त अगर इसको वश करने की जरूर्थ पर तभी इसे वाश करें अधर्वाइस इसको क्लीन कर सकते हैं मैं every week यानि कि हर Monday को मैं vegetable basket clean करती हूँ क्योंकि every Sunday हम लोग vegetable की shopping करते हैं तो Sunday evening या फिर Monday morning में इसको clean करने के बाद ही vegetables इसमें store करती हूँ और every week clean करने के वज़ासे ये इतनी dirty भी नहीं होती है तो इसे इसी solution के साथ मैं easily clean कर सकती हूँ at least week में एक पर सारा समान चेक कर लेना चाहिए ताकि unwanted food fridge में से निकाला जा सके और आपका fridge order free भी रहे काफी लंबे time तक अगर आप ये cleaning नहीं करते हैं तो आपके fridge में germs पैदा होने लगते हैं जिससे food poisoning भी हो सकती है लेकिन on regular basis अगर आप fridge cleaning करते रहते हैं तो आपको racks वगरा निकाल के wash करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी simply आप cleaner की help से fridge को clean कर सकते हैं बहुत ही कम time में आज वीडियो के लिए मुझे सारे appliances एक साथ दिन करने पड़ रहे हैं otherwise इनको मैं divide करती हूँ जब आप अपने काम को अपनी चीजों को divide करते हैं तो one by one आपकी नज़र हर चीज पर रहती है और हर चीज को clean करना आपके ध्यान में तो चलिए बहुत जादा time नहीं लगा लेकिन fridge मेरा clean हो चुका है तो अब फटा फट से सारा सामान इसमें वापिस रख लेते हैं vegetable basket में मैंने बिछा दिया है paper napkin और बस सारी vegetables में इसमें one by one रखती जाओंगी नीचे की shelf में मैंने dough रखा है साथी bread रखी है उसके उपर वाली shelf में मैंने lemons रखे हैं पालक प्यूरी रखी है और साथी दो baskets रखी है एक में eggs और दूसरी में onion और garlic विरा पील करके रखा रहता है आप shelf पे सारे dairy products यानि की दूद, दही और मलाई side door पे boiled eggs के इलावा jam, chutney, ketchup और कुछ अलग-अलग sauces होती हैं जो snacks की काम आती है चलिए अप clean करते हैं microwave oven microwave को clean करने के लिए सबसे पहले हमें microwave में steam create करनी होगी जो की हम करेंगे lemon और water के साथ दो lemons का juice में निकाला है microwave safe bowl में थोड़ा सा पानी उसमें डालके तीन मिनट के लिए 100 डिगरी पावर पे से चला देंगे एक बर अच्छे से steam create हो जाए तो ये magic की तरह काम करता है और within 5 minutes आप अपना microwave clean कर सकते हैं उसके बद microfiber cloth के साथ इसको wipe करें and that's it इसकी plate निकालके इसको अलग से wash कर सकते हैं lemon steam के साथ ये अच्छे से wash हो जाता है लेकिन अगर फिर भी आपके microwave में कोई stubborn spots है clean नहीं हो पा रहे हैं तो उसके लिए आप scrub पे थोड़ा सा dish soap लगा सकते हैं lemon steam आपके microwave में already है आप इस scrubber के help से उन stubborn spots को भी clear कर सकते हैं कई बर कोई food हमारे हाथ पे लगा होता है उसी तरह से हम microwave को open या close कर लेते हैं जिससे कि फूड हैंडल पे भी लग जाता है और हैंडल पे भी spot आ जाते हैं स्क्रब की help से आप उसको भी इसी तरह से clean कर सकते हैं नेक्स में clean करने जा रही हूं grinder mixer इसे clean करने के लिए हम thick paste ready करेंगे जिसके लिए मैंने 1 teaspoon लिया है baking soda और 1 teaspoon dish soap और साथी डाया दिया है दो चमज के round इसमें white vinegar और इसके बाद ये इस तरह का thick paste बन जाएगा जिसे हम इसी mixer grinder पे अप्लाए करेंगे तो किसी तरह की कोई भी spots हो इसी तरह कि कोई भी dry हो चुके food spots हो बस इस paste को आपने mixer grinder पे अच्छे से apply करना है और इसको 3-4 मिनट छोड़ देना कई बाए हमारा schedule इतना busy होता है कि हमारी daily use की चीज़ों को भी cleaning के लिए wait करना पड़ता है और इसलिए उन पे काफी strong spots आ जाते हैं जिसे clean करने के लिए आपको किसी ना किसी cleaner की help लेनी ही पड़ती है तो यह DIY cleaner है विनिगर, baking soda और dish soap तीनों को combination बहुत ही awesome है आप इनका use करके घर की बहुत सारी चीज़ों को clean कर सकते हैं तो narrow areas को clean करने के लिए मैं डूदब्रिष्ट की help ले रही हूँ लेकिन जहां आपका डूदब्रिष्ट भी काम ना करें वहाँ पे आप earbud की help ले सकते हैं क्योंकि mixer grinder में बहुत ही narrow area भी होते हैं जहां तक पहुँचने के लिए earbud आपकी बहुत help करेगा सारी dirt निकाल लेने के बाद narrow areas को clean close से clean करने के लिए आप butter knife की help ले सकते हैं daily हमारे पास इतना वक्त नहीं होता कि हम हर चीज़ को deeply clean कर सकें लेकिन जब भी हम यह करें तो पूरी तसली के साथ करें और कोई corner छूट न पाए so in the last हम करेंगे clean sandwich maker इसके लिए 8 से 10 चमश लिए है पानी के दो चमश जाला है उसमें vinegar बस इतना से solution हमने बनाना है और brush के साथ sandwich maker पे इसको apply कर देना है इसके बाद plug on करेंगे at least 30 सेकेंड तक और जब हम इसको खोलेंगे तो इसमें steam निकल रही होगी तो यह गरम हो चुका है और ready है यह clean होने के लिए और brush के उपर लगाएंगे हम dish soap और उसके साथ हम इसको बस clean कर देंगे थोड़ा गरम हमने इसे इसलिए किया है ताकि कुछ bread के particles अगर hard हो चुके हैं तो वो soft हो जाएंगे और vinegar तो वैसे ही एक बहुत ही अच्छा cleaner है और toothbrush narrow area से grease निकालने में आपकी काफी help करेगा आप scrubber का use भी कर सकते हैं लेकिन इतना ध्यान रखें कि wires में पानी नहीं जाना सेम वे में ही दुनों साइड से मैं इसको clean कर लूँगी उसके बाद एक clean cloth के साथ हम इसको wipe करेंगे and that's it I hope ये वीडियो कुछ हद तक आपके लिए helpful होगी comment section में आपके comments का wait करते हुए विदा लेती हूँ मिलती हूँ आपसे next video में till then bye bye take care and stay healthy